बहुत इस तरह के कमेंट्स आ रहे थे दो तीन दिन से कि सर हम जो पशुओं को गेहूं की जो तूड़ी और चावल की जो पराली आती है वह हम हमारे पशुओं को डालते हैं, तो क्या पशुओं के लिए बहुत ज़्यादा नुकसान करती है क्या? यदि आप अपने पशुओं की कौन से जो चावल है की पराली है या गेहूं की तूड़ी है यदि नुकसान कर रही है तो हम उसका कैसे बचाव करें, क्या दें, किस तरह से हम हमारे पशुओं को खिलाएँ, या नुकसान करती है या नहीं। तो आज की वीडियो के अंदर मैं पूरी डिटेल से आपको बताऊंगा कि यदि आप अपने पशुओं को यदि गेहूं की जो तूड़ी खिला रहे हैं, चावल की जो पराली खिला रहे हैं, तो उस स्थिति में यदि दे रहे हैं तो किस स्थिति में नुकसान करती है, कौन सी स्थिति में आपके पशु में ये नुकसान नहीं करती है, पूरी डिटेल से आज आपको डिटेल से बताया जाएगा। जितने भी आपके कमेंट्स थे उन सभी का जवाब आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएगा। जो व्हाट्सएप पर बार बार मैसेज कर रहे थे उनका भी समाधान आपको इस वीडियो के साथ हो जाएगा कि उनको पशु में इस तरह की दिक्कतें हो सकती हैं क्या। वीडियो जरूर लंबी होगी लेकिन स्किप करके मत देखना, पूरा देखना। इस चैनल पर भी नए आए हैं या पहली बार जुड़े हैं तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि चैनल पर सही सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है। देखो, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि यदि आप अपने पशुओं को जो गेहूं का नया चारा है जो अब कटा हुआ है, यदि आप अपने पशुओं को खिला रहे हैं तो उसमें क्या होता है कि कई बार जो डाइजेशन संबंधित दिक्कतें हैं वह पशु में देखने को मिलती हैं। इसी तरह से यदि गेहूं का तोड़ा यदि जिस तरह से जितना ज़्यादा पुराना होता जाता है उस स्थिति में पशु को क्या जाता है कि पाचन के लिए भी डाइजेशन भी हो जाता है। लेकिन कौन सी स्थिति में पशु के लिए नुकसान करता है? देखो, शुरुआती स्टेज में यदि नया जो तूड़ी है तो उस स्थिति में क्या होता है कि थोड़ी पाचन में दिक्कत आती है, पाचन से संबंधित दिक्कत आती है, तो उस स्थिति में आपको ध्यान में रखता है, अन्यथा इतना कोई नुकसान आपके पशु में नहीं करती है। एक तो उसमें क्या है कि जैसे पेट बंद की शिकायत है वो ज़्यादातर देखने को मिलती है। यदि आपको जो GehukitudikhilanekeNuksaan है वह यदि आप कहीं पर भी यदि भंडारण में इकट्ठा कर रहे हैं तो वहाँ पर यदि सील है या कहीं पर पानी के छांटे लग गए हैं वहाँ पर यदि हो गया है तो वहाँ पर यदि जब फुंबंद फंगस लग जाती है, फफूंद लग जाती है, तो उस स्थिति में पशु को नुकसान करती है। देखो, कोई भी जो चारा है वह लंबे समय तक यदि आपके पशु में जहाँ पर यदि आप इकट्ठा करते हैं, यदि पशु को खिलाते हैं और वहाँ पर यदि फंगस लग चुकी है यानी फफूंद लग चुकी है, वहाँ पर यदि आपको लगता है कि जो गिंडे से गिंडे आपको बंद वे दिखाई देते हैं, तूड़ी की हो चाहे पराली की हो, तो वह नुकसान ज़रूर करती है। यदि वहाँ पर यदि किसी तरह का यदि आपने जहाँ पर डाला है वह चारा एकदम सही है, किसी तरह की फंगस या फफूंद लगी हुई नहीं है, तो आप अपने पशुओं को जो चारा है वो छान करके अच्छी तरह से पशुओं को दे रहे हैं तो कोई नुकसान आपके पशु में करता नहीं है। बेस्ट रिजल्ट देता है, क्योंकि GehukitudikhilanekeNuksaan पशुओं को दी जाती है और बेस्ट रिजल्ट दे, देती है। इसी तरह से चावल की पराली है वह भी पशु के लिए है, क्योंकि इसके अंदर हालांकि जो GehukitudikhilanekeNuksaan होती है उसके अंदर या चावल की पराली है उसके अंदर पर्याप्त मात्रा में जो मैंने बताया कि कई इस तरह की जो फाइबर, विटामिन्स, मिनरल्स इसके अंदर होते हैं, लेकिन इनके अंदर कुछ इस तरह के एलिमेंट्स हैं जिनकी कमी होती है, जिसकी वजह से पशुओं में आप जितना यदि जिस प्रकार से दूध देने वाले पशु हैं उनमें दूध की मात्रा या पशुओं को मोटा तगड़ा उतना नहीं कर सकते जब तक उन्हें सपोर्ट थेरेपी के तौर पर साथ में यदि कुछ नहीं देते हैं। हालांकि नुकसान कब करती है, आप देखो नुकसान कब करती है, भारी नुकसान कब है। यदि आपके पशु में जो GehukitudikhilanekeNuksaan है यदि वो भीगी हुई है, फफूंद लगी हुई है, फंगस लगी हुई है या कई साल से एक जगह पड़ी हुई है, उसमें गंध आ रही है, तो वह पशुओं के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक होती है। वह आप अपने पशुओं को नहीं खिलाना चाहिए, इस बात का ध्यान में रखना है। यदि आपके पास चारा है नहीं, यदि आप खिलाना चाहते हैं तो उसको आपको क्या करना है कि उसे आप छोटे-छोटे टुकड़ों में डिवाइडेड कर लेना है, यानी उसके जो गिंडे से बने हुए हैं उनको पूरे को आप अच्छी तरह से साफ कर लेना है और धूप में आपको रखना है। धूप में आपको उसको रखें। जब धूप में दो से चार दिन तक भी आप लगातार अच्छी धूप देंगे तो उसमें जो फंगस है, फफूंद है, फफूंद लगी हुई है, तो वह क्या होगी, दूर हो जाएगी। उसके बाद में आप अपने पशुओं को खिला सकते हैं, यानी खिला सकते हैं। लेकिन आप अकेली बिल्कुल भी नहीं खिलाएं। कोई भी यदि पशुओं के लिए जब पराली है या यदि आप अपने पशुओं को GehukitudikhilanekeNuksaan है, फंगस फफूंद लगी हुई है तो नुकसान करती है, अन्यथा आपके पशु में इतना कोई भी नुकसान करती है, क्योंकि ये भी आपके पशु के लिए एक चारे का ही रूप है। आप अपने पशु में चारे के रूप में उपयोग कर सकते हैं। तो इसके लिए आप जो टोक्स आउट जो पाउडर आता है उस पाउडर का उपयोग कर सकते हैं। जिस प्रकार से एक एनिमिक्स का आता है टोक्स आउट पाउडर, आप इसका उपयोग कर सकते हैं। इसी तरह से एक पाउडर आता है जिस प्रकार से एनिमेक्स का टॉक्सिलेक्स, यदि इस तरह की यदि दिक्कत हो जाए तो इस पाउडरों का उपयोग आप अपने पशुओं में इस तरह के केस के अंदर कर सकते हैं। अब टोक्स आउट पाउडर आता है, वह पाउडर आप जिस प्रकार से यदि जो फीड है एक टन दो टन उसके अंदर भी आप मिक्स करके आप अपने पशु एक के जी दो के जी आप मिक्स कर दें तो उससे क्या होता है कि आपके पशुओं के जो चारा इकट्ठा करते हैं उसमें फफूंद नहीं लगेगी, अदर जो इन्फेक्शन है वह आप उस चारे के अंदर नहीं होगा, इन्फेक्टेड चारा नहीं होगा, तो आपके पशुओं के लिए बेटर रिजल्ट देगा। उससे क्या होगी, वह चारा यदि पशुओं को खिलाएंगे तो उसमें दूध की मात्रा भी बढ़ेगी, पशुओं का खाना पीना भी सही रहेगा, पशुओं का डाइजेशन भी सही रहेगा, साथ में पशुओं के शरीर के अंदर किसी भी तरह की कोई भी टॉक्सिटी पैदा नहीं होगी। अन्यथा चारा यदि फंगस लगा हुआ है तो उससे टॉक्सिटी पैदा होती है। इसी तरह से पराली, जो मैंने एक वीडियो बताया था कि यदि आप अपने पशुओं को Paralikhilarahehaito इस तरह के जो टोक्स आउट जो पाउडर आते हैं इतने महंगे नहीं आते हैं, जो एक के जी का पाउडर है एक सौ पचास एक सौ सत्तर रुपये के लगभग आता है, तो आप अपने पशुओं को ये खिला दे सकते हैं। पचास ग्राम पर डे आप अपने पशु को जो एनिमिक्स का आता है टोक्स आउट पाउडर, वह यदि इस तरह का चारा यदि दे रहे हैं तो उसके साथ मिक्स करके आप अपने पशुओं को खिलाएं, नुकसान ही नहीं करेगा, पशु में बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा।
और साथ साथ में आप अपने पशुओं का अच्छे डाइजेशन के लिए जो पाउडर आते हैं वह भी दे सकते हैं। जिस प्रकार से आता है रुचा मिक्स पाउडर आता है, पाँच से दस ग्राम पर डे के हिसाब से इस चारे के साथ दे सकते हैं या बाण दाना मिश्रण के साथ दे सकते हैं, जिससे क्या होता है कि पशुओं का डाइजेशन सही रहे। या हिमालय बत्तीसा पाउडर पशुओं को खिला सकते हैं, वह भी पशुओं के लिए ज़्यादा इफेक्ट है ताकि आपके पशु में कोई नुकसान न करे। तो आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे, यदि आपके पशुओं के लिए GehukitudikhilanekeNuksaan या चावल की पराली आपके पशु में कोई भी नुकसान नहीं करेगी, जब यदि आप अपने पशुओं को डाइजेशन पाउडर दे रहे हैं साथ में, और साथ में यदि टॉक्स आउट पाउडर यदि पशुओं को दे रहे हैं तो नुकसान किसी तरह का नहीं है। लेकिन भिगी हुई नहीं होनी चाहिए। एक तो तुड़ी को कभी भी भिगो करके सीली कभी भी न दे पशुओं के लिए, वह नुकसान करती है। उससे क्या होता है कि आपके पशु में पेट बंद की शिकायत, इन्फेक्शन, ब्लोट, पेट में बार बार गैस बनना, इस तरह की शिकायत देखने को मिलती है। तो इससे बचना है तो आप अपने पशुओं को सूखा चारा जितना हो सकता है धूप में सुखाएं और फफूंद लगा हुआ है उसके साथ यदि आपने जो मैंने बताया कि उस विधि से दें, और आप अपने पशुओं को अच्छा दाना मिश्रण साथ में देते रहें, कोई भी नुकसान आपके पशुओं में नहीं करेगी। लेकिन जिस तरीके से मैंने बताया उस तरीके से दें, अन्यथा बहुत इस तरह कमेंट्स कर रहे थे कि सर जो GehukitudikhilanekeNuksaan है वो मोटी कटी हुई है या मोटे डंकल हैं तो क्या हम अपने पशु खिला सकते हैं? क्या खिला सकते हैं पशु के, लेकिन उसमें क्या होता है कि कई बार डाइजेशन है वह पशु के लिए प्रॉपर नहीं हो पाता है, पशुओं के लिए डाइजेशन नहीं हो पाता है, प्रॉपर पच नहीं पाता है। तो उस स्थिति में आप उन पशुओं को डाइजेशन युक्त पाउडर हैं या जो कोई लिक्विड है वह साथ में देंगे तो पशुओं का डाइजेशन भी सही रहेगा और नुकसान नहीं, क्योंकि पता है कि कई कई इस तरह के एरिया है वहाँ पर चारा उपलब्ध नहीं हो पाता है, इस तरह की दिक्कतें हैं, तो उस स्थिति में पशुओं को खिलाना पड़ता है, चाहे कुछ भी करें। यदि आप ऐसा नहीं है कि बहुत ही अच्छा स्वच्छ संतुलित दाना मिश्रण आप अपने पशुओं को दे सकते हैं, यदि आप जिस एरिया में उपलब्ध नहीं हो पाता है तो उनके साथ आप ये कर मिक्स करके भी पशुओं को खिला सकते हैं। इससे आप अपने पशुओं को न तो किसी तरह का साइड इफेक्ट होगा, न ही कोई नुकसान होगा, न ही आपके पशु में किसी तरह की कोई हानि होगी, बट आपके पशु में बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो आप अच्छी तरह से समझ तो वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक बेटे उनके साथ शेयर करें। इसी तरह की नॉलेज वीडियो इस चैनल पर ऐसे मिलते रहेंगे, इसी तरह से वीडियो देखते रहेंगे। Thanks, धन्यवाद।